हेलो जी, कैसे हो sir? This is Love Babbar and welcome to the channel code help. हम पहुंच चुके हैं हमारे लेक्चर नंबर 66 पर और Binary Trees का ये लास्ट प्रॉब्लम सॉल्विंग का लेक्चर है। इसके बाद हम बीएसटी पर मूव कर जाएंगे, उसके बेसिक सीखेंगे, इंप्लीमेंटेशन सीखेंगे और उसके क्वेश्चन सॉल्व करने स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और Binary Tree के अब तक हमने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। ये लेक्चर बेसिकली आपके हार्ड क्वेश्चन वाला लेक्चर है, ठीक है। यहाँ पर मीडियम, ईजी, हार्ड जो लिखी तो उस पर ध्यान नहीं देना है। मैं हार्ड इस सेंस में बता रहा हूँ कि जब सॉल्व करोगे तो मजा आएगा और इंटरव्यूअर ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। ये क्वेश्चन यार ऑन कैंपस में अडोबी, डी शो और एक क्वेश्चन ऐसा जो गूगल में मुझसे पूछा गया था इंटरव्यू के अंदर, तो आपको फायदा बहुत होने वाला है इस लेक्चर के अंदर। तो स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन के साथ, जिसका नाम है जिसका नाम है construct tree from in order and pre order. तो आपको एक TREE कंस्ट्रक्ट करना है। आपको इनपुट के अंदर ना यार दो चीज़ें दी होंगी, एक तो InOrder traversal दिया हुआ होगा और एक PreOrder traversal दिया होगा। तो फटाफट यहाँ पर लिख लेते हैं InOrder traversal में क्या दिया हुआ है। तो InOrder हमें दिया हुआ है one six eight seven, one six eight seven. उसी प्रकार हमें PreOrder में क्या दिया हुआ है, one six seven seven eight. तो InOrder PreOrder हमें दो प्रकार के traversal दिए हैं, इनको यूज करके मुझे आउटपुट में बेसिकली एक TREE बना के देना है, ठीक है। मुझे एक TREE बना के देना है। समझ में आ गया? गिवन टू एरेज, आपको InOrder और PreOrder दिया हुआ है। Construct a Tree, आपको एक TREE बनाना है और प्रिंट, ये जो PostOrder print करने वाला काम है ये अपने आप हैंडल कर लेगा Code, ठीक है। तो आपको बस ये ये वाला फंक्शन कंप्लीट करना है, बिल्ड TREE वाला, ठीक है। तो बहुत सिंपल है यार, बहुत ज़्यादा सिंपल Code है, बट डर जाते हैं लोग। और जब मैं पहली बार इसको देखा तो मैं भी डर गया था, ठीक है। तो अगर मैं ध्यान हो, InOrder जब मैंने आपको सिखाया था तो मैंने बोला InOrder का मतलब होता था, मैंने बोलता इसको बोलना आप एल एन आर। क्या मतलब था इस बात का? इसका मतलब था लेफ्ट, एन का मतलब क्या था रूट, are का मतलब क्या था राइट, ठीक है। तो ऐसा कुछ कुछ मैंने आपको सिखाया था। फिर मैंने आपको बोला PreOrder, PreOrder का होता है एन एल आर, इसका मतलब क्या है रूट, लेफ्ट और राइट, ठीक है। तो इसका मतलब हमें क्या पता लगता है यहाँ से कि यार जब भी मेरा PreOrder में जो पहला एलिमेंट होगा ना वो हमेशा रूट को दर्शाता होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ से TREE बनाना स्टार्ट कर सकता हूँ, है ना। मैं यहाँ से TREE बनाना स्टार्ट कर सकता हूँ। तो मैंने क्या बोला कि चलो TREE बनाना स्टार्ट करते हैं, और मुझे क्या पता लगा कि यार PreOrder का जो पहला एलिमेंट है वो है वन। तो मेरी जो TREE की शुरुआत हो रही है ना यार, वो एक एलिमेंट से हो रही है जिसका नाम है वन, ठीक है। एक एलिमेंट मैंने वन बना दिया, इसको हमने बोल दिया कि भाई ये तो रूट है, बहुत बढ़िया। अब हमने क्या बोला कि यार let's find this one in InOrder, ठीक है। तो इसको वन को मैंने InOrder में फाइंड किया, फाइंड किया तो यानी कि मुझे पता लग गया कि ये वन यहाँ पे है। तो अगर वन जो है वो मेरा रूट है, तो अगर मैं ध्यान से देखता हूँ रूट का जो लेफ्ट वाला पार्ट है वो लेफ्ट सब TREE बनाएगा, यानी यहाँ जो पार्ट होगा वो लेफ्ट सब TREE के अंदर होगा और यहाँ जो पार्ट होगा ये राइट सब TREE के अंदर होगा। तो इन शॉर्ट मैंने बोला यार लेफ्ट में क्या होगा, लेफ्ट में तो कुछ भी नहीं है, यानी कि नल लग गया। राइट में क्या होगा, राइट में यार ये वाला पार्ट होगा सिक्स एट सेवन। मुझे नहीं पता कैसे सॉल्व करना है, बट हाँ यही होगा।
इस प्रकार की कोई चीज़। तो ध्यान से अगर देखें तो राइट पार्ट में आपका InOrder है सिक्स एट सेवन, ये आपका InOrder है। अगर मुझे आपका PreOrder लिखना हो तो PreOrder क्या है, six seven eight, six seven eight. तो ये सेम टाइप की सब प्रॉब्लम बन गई, ये सेम टाइप की सब प्रॉब्लम बन गई। तो इसको दोबारा लिखते हैं कि InOrder क्या आ रहा है, सिक्स एट सेवन आ रहा है, और PreOrder क्या आ रहा है, सिक्स सेवन एट आ रहा है। हमें क्या पता है कि PreOrder मतलब एन एल आर यानी कि रूट लेफ्ट राइट पहले एलिमेंट रूट होता है, तो आपने बोला सिक्स आएगा। इन शॉर्ट आपको पता लगेगा कि यार ये तो वन है, वन के लेफ्ट में नल है। अब यहाँ वाला जो ये वाला पार्ट था ना यार, इसका रूट जो है वो सिक्स होगा। बहुत बढ़िया, सिक्स मिल गया। फिर सिक्स को मैंने फाइंड किया InOrder के अंदर, फाइंड किया, लेफ्ट वाले पार्ट में क्या है, कुछ भी नहीं है, तो सिक्स के लेफ्ट में क्या आ गया, नल आ गया। राइट वाले पार्ट में क्या है, एट सेवन है, तो राइट में क्या आएगा इसके, एट और सेवन आ जाएगा। बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे एक और सब प्रॉब्लम बन गई, एट सेवन जो आपका InOrder है और सेवन और एट आपका PreOrder के अंदर आ रहा है, सेवन और एट आपका PreOrder के अंदर आ रहा है। समझ में आई? तो मैंने क्या बोला, एट सेवन जो है वो आ गया InOrder के अंदर और PreOrder में आ गया सेवन और एट। PreOrder का पहला एलिमेंट मुझे पता क्या होगा, रूट होगा, ठीक है। तो मैंने क्या बोला कि TREE इस प्रकार का है कि वन, वन के लेफ्ट में नल, फिर सिक्स, सिक्स के लेफ्ट में नल, और सिक्स के बाद जो नोड आ रही है वो ये रूट है, यानी कि सेवन आ गया, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, मैंने सेवन को InOrder के अंदर ढूंढा, इसके लेफ्ट में क्या है, एट है, तो आपने क्या किया यहाँ पे एट लगा दिया, बहुत बढ़िया। और आपने सेवन के राइट में क्या है, राइट में कुछ भी नहीं है, यानी यहाँ पे नल लगा दिया। तो मेरा अब यहाँ पे एक और सब प्रॉब्लम बन गई कि यार यहाँ पे InOrder एट है और यहाँ पे मेरा PreOrder भी एट है। तो इन शॉर्ट अगर मैं यहाँ पे देखने जाऊँ तो InOrder में क्या पड़ा है, एट पड़ा है, और PreOrder में क्या पड़ा है, एट पड़ा है, यानी इसको रूट बना देना यार, रूट बना देना। तो मेरा TREE इस प्रकार का हो जाएगा यार, मेरा TREE इस प्रकार का हो जाएगा कि यहाँ पे ना एट नाम की एक नोड बना दो, फिर एट का यहाँ पर ढूंढो, लेफ्ट में क्या है, कुछ भी नहीं है, नल लगा दो, राइट में क्या है, कुछ भी नहीं है, नल लगा दो। इस प्रकार आपने अपना एंटायर TREE बिल्ड कर लिया। अगर आपसे कोई बोले कि यार InOrder PreOrder दिया उसके द्वारा एक TREE बना दो, तो आप बोलोगे इस प्रकार बनाते हैं, ठीक है। वेरीफाई करने के लिए इसका PostOrder traversal निकाल लेते हैं, क्योंकि आंसर में वही प्रिंट करना है। PostOrder कैसे निकालते हैं, PostOrder हमें पता है कैसे निकाला जाता है। PostOrder क्या होता है, एल आर एन, यानी कि लेफ्ट राइट और फिर रूट, ठीक है। तो लेट से मैंने यहाँ से स्टार्ट किया, रूट से स्टार्ट किया, मैं पहले लेफ्ट में गया, नल था, वापस आ गया, फिर मैं राइट में गया, ठीक है, फिर मैं लेफ्ट में गया, नल था, वापस आ गया, फिर मैं राइट में गया, फिर मैं लेफ्ट में गया, फिर मैं लेफ्ट में गया, नल था, वापस आ गया, फिर मैं राइट में गया, नल था, वापस आ गया, फिर रूट यानी पहले एट प्रिंट हो गया, वापस आ गया, फिर राइट में गया, नल है, वापस आ गया, फिर सेवन प्रिंट हो गया, रूट प्रिंट हो गया, फिर यहाँ जब वापस आया, फिर सिक्स प्रिंट हो गया, सिक्स प्रिंट हो गया, फिर यहाँ जब वापस आया, फिर वन प्रिंट हो गया, वन प्रिंट हो गया। तो eight seven six one answer होना चाहिए, तो वही हमारा eight seven six one answer आ रहा है, यानी हमने एक वैलिड वैलिड Binary Tree बना दिया यूजिंग आपके InOrder और PreOrder वाले एरे को, ठीक है। तो इस प्रकार आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, इस प्रकार आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, ठीक है। तो एक और एग्जांपल को फटाफट समझने की कोशिश करते हैं कि एक और एग्जांपल अगर मेरे पास होता तो उसको मैं किस प्रकार सॉल्व करता, ताकि आपको और अच्छी क्लैरिटी मिल जाए। तो मैंने बोला कि सेकंड एग्जाम्पल में आपको InOrder दिया इस प्रकार का कि यार थ्री वन फोर ज़ीरो फाइव टू मुझे क्या पता है InOrder में क्या होता है? एल एन आर यानी कि लेफ़्ट रूट और राइट ठीक है। फिर मुझे किसी ने PreOrder दिया हुआ है, वो क्या है? Zero one three four two five. PreOrder basically क्या होता है? एन एल आर यानी कि रूट लेफ़्ट और राइट। चलो सॉल्व करते हैं, चलो सॉल्व करते हैं। मुझे क्या पता है कि PreOrder के अंदर ना यार, PreOrder के अंदर पहला एलिमेंट जो होता है हमेशा रूट होता है। तो मैंने क्या देखा पहला एलिमेंट क्या है? जीरो है, ठीक है। तो मैंने एक TREE बनाया जिसके रूट जो है वो जीरो है, ठीक है, जिसमें रूट जो है जीरो है। फिर सेकंड स्टेप में मैंने क्या किया, सेकंड स्टेप में मैंने जीरो को यहाँ पे फाइंड आउट किया InOrder के अंदर। जो इसका लेफ्ट वाला पार्ट है उसको मैंने बोला इस रूट नोड के लेफ्ट में आएगा, क्या है? थ्री वन फोर, ये कौन सा ऑर्डर है? ये InOrder है, ठीक है। फिर मैंने बोला राइट वाला पार्ट क्या है, राइट वाले पार्ट में फाइव और टू है, तो मैंने बोला फाइव और टू यहाँ पे आएंगे, किस ऑर्डर में आएंगे, कैसे नोट्स बनेंगे वो भी देख लेंगे। तो ये भी आपका InOrder है। मैंने बोला ठीक है। तो थ्री वन फोर यहाँ पे लाई करता है, InOrder में वो इस प्रकार है, और यहाँ पे अगर आप PreOrder देखेंगे तो थ्री वन थ्री फोर करके लिखा हुआ है, तो इसका PreOrder क्या है? वन थ्री फोर। और यहाँ पे अगर आप इसको देखेंगे तो ये फाइव टू है और ये टू फाइव है, तो यहाँ पे क्या हो गया? टू फाइव, ये आपका PreOrder हो गया। तो ठीक है, सेम टाइप की प्रॉब्लम बन गई। लेट्स से कि मुझे अब इसको सॉल्व करना है, तो मैंने फटाफट यहाँ पे इसको लिख लिया। मैंने क्या बोला कि यार मेरा जो InOrder है ना वो क्या है, थ्री वन फोर है, और मेरा PreOrder क्या है, वन थ्री फोर है। मैंने बोला मुझे पता है कि मेरी रूट नोड क्या बनने वाली है, वन बनने वाली है। वन को मैंने यहाँ पे ढूंढ लिया, तो बेसिकली पहले मैंने अपनी रूट नोड बना ली, वन को मैंने यहाँ ढूंढा, लेफ्ट में थ्री आएगा और राइट में फोर आएगा, लेफ्ट में थ्री आ गया और राइट में फोर आ गया। तो इसको फटाफट रिप्लेस कर देते हैं। तो मैंने इस पार्ट को यहाँ पर रिप्लेस कर दिया और मैंने बोला कि यार यहाँ पे क्या होगा, वन आएगा और वन के लेफ्ट में थ्री आएगा और थ्री के राइट में फोर आएगा। और थ्री और फोर के लिए बेसिकली अगर यहाँ पे सेम ये एट वाला केस हो जाएगा, सिंगल सिंगल नोड थी तो लेफ्ट राइट में नल लग जाएगा। यहाँ पे नल है, यहाँ भी नल है, यहाँ पे नल है और यहाँ पे नल है। उसी प्रकार ये अगला केस पकड़ते हैं फाइव टू और टू फाइव वाला। तो मैंने क्या बोला कि InOrder में क्या है, फाइव और टू है, PreOrder में क्या है, टू और फाइव है। मैंने बोला पहले नोड जो कि PreOrder की रूट होगी, तो मैंने नोड बनाई, मैंने बोला टू को ढूंढो यहाँ पे, टू के लेफ्ट में क्या है, टू के लेफ्ट में फाइव है, टू के राइट में क्या है, टू के राइट में कुछ भी नहीं है, नल लगा दो। तो मैंने इसको यहाँ रिप्लेस कर दिया कि यार यहाँ पे ना इस प्रकार का TREE होगा कि ये टू होगा और टू के लेफ्ट में फाइव होगा और यहाँ पे नल होगा और ये जो है नल को पॉइंट करेगा, ये भी नल को पॉइंट करेगा। इसको कंपेयर करें जो भी आंसर यहाँ पड़ा हुआ है, तो zero one two three four five. तो हमने फिर दोबारा एक वैलिड Binary Tree बना लिया है यूजिंग आपका in order and PreOrder. तो इसको फटाफट से सॉल्व कर लेना है, इसको फटाफट से सॉल्व कर लेना है और हमारा काम डन हो जाएगा। चलो सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो मैंने क्या बोला कि ठीक है, अगर मैं इसको एल्गो वाइज लिखूँ तो मुझे क्या समझ में आता है, मुझे ये समझ में आता है अगर मुझे एल्गो लिखनी हो कि हम क्या करते हैं, हम PreOrder के स्टार्टिंग एलिमेंट से शुरू कर रहे हैं। तो बेसिकली लेट से मैंने इसका नाम दे दिया इंडेक्स, ठीक है। तो यहाँ से मैं कर रहा हूँ, तो बेसिकली मैंने ये बोला कि यार ऐसा करो, take index as root element, ये कर रहा हूँ हमेशा, टेक इंडेक्स, इंडेक्स का जो एलिमेंट है as root element, ठीक है। तो मैंने बेसिकली ये क्रिएट कर दिया, इसको मैंने रूट बोल दिया, समझ में आ गई। फिर मैंने क्या बोला, फाइंड रूट एलिमेंट की पोजीशन, रूट एलिमेंट की पोजीशन इन InOrder, ठीक है। तो आपने इस जीरो को InOrder में फाइंड कर लिया, InOrder में फाइंड कर लिया। फिर बेसिकली क्या कर रहा है, कुछ नहीं यार, दो कॉल मारी हुई है, एक लेफ्ट की कॉल मारी और राइट की कॉल मारी। तो मैंने बोला रूट के लेफ्ट के लिए रिकर्जन कॉल कर देना, रूट के लेफ्ट के लिए रिकर्जन कॉल कर देना, कहाँ से कहाँ तक, मैंने बोला कहाँ से कहाँ तक। अगर यहाँ से मेरा एक पोजीशन मिल गई मुझे कि यार जीरो की पोजीशन यहाँ थी, तो लेफ्ट की कॉल कहाँ से कहाँ तक जाएगी यार, लेफ्ट की कॉल जाएगी आपकी यहाँ से लेके पोजीशन माइनस वन तक। कहाँ से, यहाँ से लेके पोजीशन माइनस वन तक। ये क्या है, ये InOrder का स्टार्ट है, स्पेलिंग लिखी जा रही, InOrder का स्टार्ट है। तो मैंने क्या बोला, रूट की लेफ्ट की कॉल मार देना कहाँ से, InOrder के स्टार्ट से कहाँ तक, पोजीशन जो भी आपका आंसर आया था माइनस वन तक। बेसिकली अगर ये पोजीशन है तो पोजीशन माइनस वन हो जाएगा। उसी प्रकार राइट के लिए कॉल मार देना, कहाँ से लेके, पोजीशन प्लस वन से लेके InOrder के एंड तक। तो मैंने क्या बोला, एक कॉल मार देना रिकर्सिवली। तो ये बेसिकली रिकर्जन है, ये संभाल लेगा, इसके डेप्थ में जाकर समझने की नीड नहीं है, बट फिर भी हमने TREE देख लिया। तो हमने रूट के राइट के लिए कॉल कर देना, कहाँ से कहाँ तक, पोजीशन प्लस वन से लेके InOrder के एंड तक, सिंपल, ठीक है। तो इतना हमारा काम हो जाएगा, इतने हमारा काम हो जाएगा। तो फटाफट से लिखने की कोशिश करते हैं। हमने क्या बोला कि यार मुझे बेसिकली क्या चाहिए, मैंने क्या बोला कि यार मेरे को एक तो इंडेक्स चाहिए जो कि दर्शा रहा होगा PreOrder को, तो मैंने उसका नाम लिख दिया PreOrder index, स्टार्टिंग कर दी जीरो के साथ, ठीक है। अब मैंने एक फंक्शन कॉल किया, अब मैंने एक फंक्शन कॉल किया, इसका नाम मैंने रखा सॉल्व, इसका नाम मैंने रखा सॉल्व। इसके अंदर मैं क्या क्या पास कर रहा हूँ, इसमें InOrder पास कर रहा हूँ, इसमें PreOrder पास कर रहा हूँ, और ध्यान से देखें तो और क्या क्या पास करना है मुझे, InOrder पास कर दिया, PreOrder पास कर दिया, PreOrder का इंडेक्स पास कर दिया, और फिर मैंने InOrder का स्टार्टिंग इंडेक्स पास कर दिया। InOrder का स्टार्टिंग इंडेक्स क्या होगा, जीरो स्टार्ट होगा। InOrder का एंडिंग इंडेक्स क्या होगा, एन माइनस वन होगा, ठीक है। इतना पार्ट आपने इसमें भेज दिया है, चलो। और यहाँ पे रिटर्न कर दिया है, तो बेसिकली यहाँ जो भी आंसर आ रहा होगा node star answer is equal to this, answer को रिटर्न कर दिया मैंने। चलो अब मैंने बोला चलो फटाफट फंक्शन बना रहा हूँ, नोड स्टार सॉल्व। यहाँ मैंने क्या पास किया है, एक मेरा InOrder है, फिर एक मेरा PreOrder है, फिर एक मेरा PreOrder का इंडेक्स है, फिर एक मेरा InOrder का इंडेक्स है स्टार्टिंग इंडेक्स, फिर एक मेरा InOrder का एंडिंग इंडेक्स है, और काम हो गया, ठीक है। तो बेस केस देखते हैं पहले तो यार, बेस केस क्या होगा, बेस केस क्या हो सकता है, हो सकता है कि जो PreOrder का इंडेक्स है ना, जो PreOrder का इंडेक्स है उसने सारा का सारा एरे कवर कर लिया। तो बेसिकली यहाँ से इंडेक्स को चला रहे थे ना, इस इंडेक्स को यहाँ तक चला रहे थे, तो लेट्स से इसने पूरा का पूरा एरे कवर कर लिया। चलो पूरा का पूरा एरे कवर कर लिया, तो अब बाहर आ चुके हैं। तो मैंने क्या बोला कि अगर इफ आपका जो PreOrder का इंडेक्स है is greater than equal to, या फिर हम बोल सकते हैं साइज भेजना पड़ेगा हमें यहाँ पे, तो बेसिकली हमने एन भी भेज दिया, एन भी भेज दिया, यहाँ पे लिख देता हूँ एन, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, इस इंडेक्स जो है PreOrder का index greater than equal to n, इस केस में क्या होगा आपको, इस केस में आपको रिटर्न नल करना पड़ेगा यार, रिटर्न नल करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपने जब बाहर इससे बाहर निकल गए तो आपका रिटर्न नल हो गया। या फिर एक केस ऐसा हो सकता है आपका InOrder का स्टार्टिंग इंडेक्स जो है InOrder के एंडिंग इंडेक्स के बाहर चला गया, मतलब एंड पहले आ गया और स्टार्ट बाद में हो गया, ठीक है। तो वो वाला केस भी ध्यान में रखना है। तो हमने लिख दिया यहाँ पे वो केस भी यार कि हमने बोला InOrder का जो स्टार्टिंग इंडेक्स है ना यार वो आपका बढ़ गया है, कहाँ पहुँच गया है, InOrder एंड से आगे जा चुका है दोस्त। तो इस केस में भी मैं नल रिटर्न कर दूंगा। ये केस समझ में आ गया। फिर मैंने क्या बोला कि यार एक रूट एलिमेंट बनाना है हमें, एक रूट एलिमेंट बनाना है तो पहले तो एलिमेंट निकालो। एलिमेंट कहाँ से निकालना है, मैंने बोला जो PreOrder का स्टार्टिंग एलिमेंट होगा, तो हमने PreOrder में से जो इंडेक्स हमने पास किया है वो वाला एलिमेंट निकाल लिया, निकाल लिया। अब मुझे क्या करना है, मुझे एक, एक नोड क्रिएट करनी है इसे। तो मैंने क्या बोला, node star temp is equals to new node, इसे पास कर दिया आपने एलिमेंट, नोड बन गई। फिर मैंने क्या बोला था अगला स्टेप कि इस नोड की पोजीशन फाइंड आउट करो। तो मैंने क्या बोला कि यार एक आपने यहाँ से पोजीशन ले ली और एक फंक्शन लेट से आपने फाइंड पोजीशन नाम का बना रखा है और इसमें आपने पास कर दिया क्या कि InOrder में से इस एलिमेंट की पोजीशन निकाल के लाओ। तो हमने फटाफट एक फंक्शन बना लेते हैं यार। हमने बोला इंट इंट फाइंड पोजीशन, इसे पास किया हुआ एक तो हमारा, इसमें पास किया हमने एक तो InOrder का एरे, फिर हमारा एलिमेंट, फिर हमारा एलिमेंट और इस एरे का साइज, ठीक है, यहाँ पे साइज भी इंक्लूड कर लेते हैं। अब मैंने क्या बोला, मैंने बेसिकली ये बोला कि for int i is equal to zero, i less than n, i plus plus, अगर आपको ये एलिमेंट मिल जाए, if in of i is equal to is equal to element, इस केस में क्या करना, रिटर्न कर देना। क्या रिटर्न करोगे, मैंने बोला आई रिटर्न कर देना, इंडेक्स चाहिए मुझे बस। बाहर आके नहीं मिला तो रिटर्न माइनस वन कर दो, चलो ये भी कर दिया। तो यहाँ पे मेरे को ये थोड़ा अच्छे से लिखना चाहिए यार, ये थोड़ा अच्छे से लिखा होना चाहिए। तो यहाँ पे हमने बेसिकली पोजीशन भी फाइंड आउट कर ली, पोजीशन फाइंड आउट कर ली। तो ठीक है, मैंने एक नोड बना दी, लेट से इसको टेम्प की जगह मैं रूट बोल देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। रूट नोड बना दी और मैंने आपको बेसिकली इतना बोला कि तो सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने एलिमेंट निकाल लिया PreOrder में से, निकाल लिया। जब एलिमेंट निकाल लिया तो इंडेक्स को आगे बढ़ा दो ना यार, आगे बढ़ाना है तो इसको प्लस प्लस लिख दो, डन। फिर आपने उस एलिमेंट को यूज़ करके नोड बना ली, नोड बना ली। अगला क्या किया, पोजीशन निकाल ली उस एलिमेंट की InOrder के अंदर, ताकि मैं लेफ्ट और राइट की कॉल मार पाऊँ। अब मैं रिकर्सिव कॉल मार देता हूँ यार, अब मैं रिकर्सिव कॉल्स मार देता हूँ। मैंने क्या बोला, स्पेलिंग गलत है कॉल्स की बता मुझे। मैंने बोला रूट का जो लेफ्ट है ना दोस्त, उसके लिए कॉल करो। तो उसके लिए क्या करना है मुझे, रूट के लेफ्ट के लिए मुझे फंक्शन कॉल करनी है, उसमें InOrder पास करूँगा, PreOrder पास करूँगा, और ये PreOrder का नया इंडेक्स जो अपडेटेड इंडेक्स है वो पास कर दूंगा। अपडेट कैसे हुआ भैया, मैंने बोला यार प्लस प्लस किया था इसलिए अपडेट हो गया, वो आगे बढ़ गया वो एक। फिर InOrder का स्टार्ट, InOrder स्टार्ट कहाँ से होता है अब, मैंने बोला बहुत प्यारा क्वेश्चन है ये। तो बेसिकली जब आप लेफ्ट की कॉल मारते हैं, तो अगर आप लेफ्ट की कॉल मारते हैं तो आपको पता था लेफ्ट की कॉल के लिए InOrder से स्टार्ट से लेके पोजीशन माइनस वन यहाँ तक जाता हूँ। तो मैंने बेसिकली बोला कि यार ये जाएगा InOrder स्टार्ट से लेके पोजीशन जो कि मैंने यहाँ पे निकाली है माइनस वन यहाँ तक, और एंड में मैंने एन पास किया हुआ है साइज़ बेसिकली ये हो गया। फिर हमारा रूट का जो राइट है उसके लिए कॉल कर दो यार, इसको हमने पास किया, InOrder पास किया, PreOrder पास किया, इंडेक्स अपडेटेड भेज दिया, और हमने स्टार्ट और एंड सोचा क्या होगा। मैंने बोला स्टार्ट कहाँ होगा, अगर आपकी पोजीशन ये है तो स्टार्ट क्या होगा, पोजीशन प्लस वन, और एंडिंग क्या होगी, InOrder एंड होगा। तो आपने बोला पोजीशन प्लस वन और आपने बोला InOrder एंड, और ये एन पास कर दिया, तो ये दो कॉल्स होगी। लास्ट आपने अपना आंसर रिटर्न कर दिया। समझ में आई ये चीज़, समझ में आई? तो ध्यान से अगर हम देखें तो हमारा Code क्या करता है, Code कहता है कि अगर आप इंडेक्स मतलब PreOrder यहाँ से निकाल रहे थे हम स्टार्टिंग में कि यार हमेशा हमने बोला स्टार्टिंग एलिमेंट से स्टार्ट करेंगे, इंडेक्स यहाँ पे पॉइंट कर रहा होगा, ये मेरा रूट एलिमेंट होगा। ऐसे करते करते अब आगे जाएंगे आगे जाएंगे आगे जाएंगे आगे जाएंगे, मान लो एरे से बाहर निकल गए तो, तो नल रिटर्न कर दूंगा, तो पहली कंडीशन बन गई। दूसरा क्या है कि यार मैंने InOrder के अंदर दो पॉइंट रखे हैं, एक तो InOrder स्टार्ट दर्शाता है, एक InOrder एंड दर्शाता है। ये दोनों जो है अपनी इस तरफ पास में आते जाएंगे आते जाएंगे आते जाएंगे। जब मान लो आपका InOrder स्टार्ट जो है एंड से ही आगे निकल गया तो उस केस में भी नल रिटर्न करना है, डन है, ठीक है। फिर मैंने क्या बोला कि जहाँ पर भी मेरा इंडेक्स पॉइंट करा था ना उसके लिए मुझे एक नोड बनानी होती है, तो पहले तो मैंने वो एलिमेंट निकाल दिया कि भाई इस इंडेक्स पे एलिमेंट पड़ा है वो निकाल लो, बढ़िया। फिर उस एलिमेंट का यूज़ करके मैंने नोड बना ली, नोड बना ली। फिर मैंने क्या बोला कि जो भी मेरा एलिमेंट है ना उसका इंडेक्स ढूंढ के लाओ, उसकी पोजीशन ढूंढ के लाओ InOrder एरे के अंदर, उसकी पोजीशन ढूंढ ली भाई, ये पी ओ एस मुझे मिल गया, पोजीशन मिल गई। फिर मैंने क्या बोला कि इतने पार्ट के लिए रूट के लेफ्ट के लिए कॉल मार दो और आगे वाले पार्ट के लिए रूट के राइट के लिए कॉल मार दो, मार दिया और आपने आंसर रिटर्न कर दिया। बहुत बढ़िया, आई थिंक ये चलना चाहिए, आई थिंक ये चलना चाहिए बिल्कुल, ठीक है। तो एक बार इसको रन करके देखते हैं। एक इसमें छोटी सी गलती है कि हमें यहाँ पर जो इंडेक्स पास करना है वो बाय रेफरेंस पास करना है। मैं चाहता हूँ इसकी वैल्यू मैं रिटेन करूँ, ठीक है, मैं चाहता नहीं वो लॉस्ट हो जाए कॉल्स के बीच में। तो ये वाला काम हो गया। अब मैंने इसको कंपाइल रन कर दिया, देखते हैं क्या होता है। Eight seven six one, I think हमने सही किया। सबमिट करके देखते हैं, सबमिट करके देखते हैं। और इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को बहुत ही चालाकी का उपयोग करते हुए सॉल्व कर लिया है। बट इसमें एक ऑप्टिमाइजेशन की जा सकती है, इसमें एक ऑप्टिमाइजेशन की जा सकती है। अभी हम क्या कर रहे हैं, हम ये जो पोजीशन फाइंड आउट कर रहे हैं ना, तो इस पोजीशन को फाइंड आउट करने के लिए हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, बार बार ना इस फंक्शन कॉल को मार रहे हैं। इस फंक्शन कॉल में आपका हर बार बेसिकली आप ट्रैवर्स कर रहे हो आपके InOrder वाले एरे को। तो यहाँ पर अगर मैं ओ एन की जगह ओ वन में कुछ कर पाऊँ, तो बेसिकली मैंने क्या किया, इस कॉम्प्लेक्सिटी को हटाने के लिए एक मैप बना लिया कि मेरे पास स्टार्टिंग में कहीं पे स्टोर्ड है कि InOrder का कौन से एलिमेंट का कौन सा इंडेक्स है। तो बेसिकली मेरे पास एक मैपिंग पड़ी हुई है जहाँ मैं बोलता हूँ कि थ्री जो है ना जीरो इंडेक्स पे है, थ्री जो है वो जीरो इंडेक्स पे है, वन जो है वो फर्स्ट इंडेक्स पे है, फोर जो है वो सेकंड इंडेक्स पे है। तो ये मैपिंग पड़ी हुई है। तो मैं सीधा आके पूछ लेता हूँ कि यार जो फोर है ना उसका इंडेक्स बताना, तो आप बोलते हो फोर का इंडेक्स टू है भाई, तो आपने टू दे दिया, तो ओ वन में आपने आंसर निकाल लिया। अभी इस केस में आप फोर लूप चला रहे हो जीरो से एन तक ऑफ एंड टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के अंदर, तो हमने इसको रिड्यूस कर सकते हैं। तो बेसिकली मैंने आपको क्या बोला कि मैं ना मैप का यूज़ कर लेता हूँ। मैंने क्या बोला कि मैं एक map of int comma int बना लेता हूँ, जो कि बेसिकली क्या करता है, नोड टू इंडेक्स की मैपिंग देता है मुझे, ठीक है। और इसके लिए बेसिकली मुझे मैंने बोला कि मान लो कि ये एक फंक्शन है, आ, मैंने बोला क्रिएट मैपिंग, और यहाँ मैंने एक तो InOrder पास कर दिया और साथ में उसका साइज़ पास कर दिया, यहाँ मैंने मैप पास कर दिया इंट कॉमा इंट, और मैंने बोला बाय रेफरेंस आएगा क्योंकि वैल्यू स्टोर करना चाहता हूँ मैं। इसका नाम हमने क्या लिख दिया, नोड टू इंडेक्स। चलो अब मैंने क्या बोला कि इस केस में क्या करना है, एक ही बार चलेगा बस यार ये, फॉर आई से लेके एन तक मैंने क्या बोला मैपिंग क्रिएट करनी है किसकी, मैंने बोला node to index in order of I को मैप कर दो उसके इंडेक्स के साथ। डन है, डन है। और आप बाद में बेसिकली आपने क्रिएट कर दिया है, तो यहाँ मैंने बोला कि वॉइड टैप का फंक्शन था, कोई रिटर्न करने की नीड ही नहीं है। डन है, आपने मैपिंग क्रिएट कर दी इससे। चलो तो हमारा यहाँ पे मैपिंग क्रिएट करने का टास्क लिख लेते हैं एक बार। तो हमने बेसिकली यहाँ से क्रिएट मैपिंग करके उसमें हमारा InOrder पास कर दिया और ये वाले मैप का नाम पास कर दिया और मेरा एन भेज दिया। चलो तो मैंने बोला create nodes to index map, right, और यहाँ पे मैंने अपना ये सॉल्व वाला फंक्शन कॉल कर दिया। यहाँ पर जब पोजीशन फाइंड आउट कर रहा हूँ तो मुझे फंक्शन कॉल करने की नीड नहीं है, मैं सीधा लिख सकता हूँ int position is equals to what, मुझे बस अपने मैप का यूज़ करना है कि नोड टू इंडेक्स ये एक मैप है, इसके अंदर किसकी वैल्यू निकालना चाहता हूँ, एलिमेंट की वैल्यू निकालना चाहता हूँ। निकाल लिया, बस इतना ही तो करना था। इसके लिए एक चीज़ का ध्यान रखना है कि भाई मुझे जो है यहाँ पर मैप भी पास करना पड़ेगा, map of int comma int. हाँ यहाँ पे मैंने इसका नाम रख दिया नोड टू इंडेक्स, ठीक है। इसी प्रकार मैंने इस फंक्शन कॉल्स के अंदर भी इसको अपडेट कर दिया, ठीक है, और मैंने इसको यहाँ पर भी अपडेट कर दिया। एक बार कंपाइल रन करके देखते हैं, कुछ सिंटैक्स एरर तो नहीं लिख दिया हमने यहाँ पे, आके देखते हैं सही चल रहा है। मैंने बोला सबमिट करके देख लो, और यहाँ पर आपने इसको सबमिट किया और ये कहीं पर फट गया, ठीक है। तो एक बार देखते हैं कहाँ पर फटा है। तो ठीक है, यहाँ पर फटने का इसका रीज़न हमें मिल गया कि हमें इसको यहाँ पे बाय रेफरेंस पास करना था। दोबारा चला के देख लेते हैं एक बार, अब चल जाना चाहिए, अब चला के देख लेते हैं दोस्त, तो चलेगा चलेगा चलेगा, चल ही जाना चाहिए यार, है ना, क्योंकि लॉजिक कुछ खास हमने चेंजेस किए नहीं है। बहुत बढ़िया। तो इस प्रकार हमने सारे के सारे टेस्ट पास करा लिए, राइट। तो हमने ऑप्टिमाइजेशन भी कर दी, ओ एन की जगह ओ वन में हमें अब पोजीशन मिल रही है। तो इस प्रकार आप इस Code को लिख सकते हैं, और ज़्यादा बड़ा Code नहीं है यार, बहुत ही नीट एंड क्लीन और सिंपल सा Code है। अगर आप मैं कमेंट यहाँ पे आपको करके दूँ तो यहाँ पे आपको क्या समझ में आ रहा है। मैंने बोला create root node for element, यहाँ मैंने क्या बोला फाइंड एलिमेंट्स index in InOrder, ठीक है। यहाँ मैंने रिकर्सिव कॉल्स मार दी लेफ्ट और राइट के लिए और मैंने आंसर रिटर्न कर दिया। तो आपके लिए बहुत आसान चीज़ है, कुछ हो नहीं रहा, छोटे मोटे स्टेप्स हैं यार, कुछ भी नहीं है। मैं मैपिंग क्रिएट कर रहा हूँ बेसिकली मैं, ठीक है, सिंपल है। तो इस प्रकार आपने इस Code को कंप्लीट कर लिया। अब हम बढ़ सकते हैं हमारे अगले Code पर, जो कि सेम लाइन पर ही है, सेम लाइन पर ही है, कुछ ऐसा उसमें अलग सा नहीं है। अलग उसमें हमारा क्या कहता है कि आपको एक TREE क्रिएट करना है इसी प्रकार का, बट उसमें आपको इनपुट में क्या दिया होगा, उसमें आपको इनपुट में InOrder and PostOrder दिया हुआ होगा। मैंने बोला ठीक है दोस्त, ये भी कर लेंगे, अगर पहले वाला कर लिया तो ये भी हो जाएगा, वैसी दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए हमने क्या बोला कि एक एग्जाम्पल उठा लेते हैं। तो मैं क्वेश्चन पे जाता हूँ, मैंने बोला एग्जाम्पल मुझे इस प्रकार का दिया हुआ है कि InOrder जो है ना, InOrder जो है वो ऐसा कुछ है। InOrder के अंदर आपका पड़ा है four eight two five one six three seven. फिर मैंने क्या बोला, PostOrder क्या है, PostOrder में किस प्रकार पड़ा है, PostOrder में आपको पड़ा है eight four five two six seven three one, इस प्रकार। अब InOrder क्या होता है भाई, InOrder होता है एल एन आर। क्या मतलब है इस बात का, लेफ्ट पहले आएगा, फिर आपका बीच में रूट नोड आएगी और फिर आपका राइट वाला पार्ट आएगा। बहुत बढ़िया, ठीक है। PostOrder क्या होता है, एल आर एन। इसका मतलब क्या है कि लेफ्ट पार्ट पहले आएगा TREE का, फिर राइट पार्ट आएगा और उसके बाद आपकी रूट नोड आएगी। बहुत बढ़िया। तो इसका मतलब PostOrder के जो लास्ट वाली नोड होगी वो हमेशा रूट नोड होगी, ठीक है। PreOrder केस में पहली नोड रूट मान थे हम और PostOrder में हम लास्ट वाली रूट मान लेते हैं। तो हमने क्या बोला, ठीक है, उस जैसे लॉजिक पहले पीछे लगाया था वही लगाने वाले। हमने क्या बोला, इंडेक्स यहाँ पे लास्ट नोड से स्टार्ट हो रहा है, इंडेक्स यहाँ पे लास्ट नोड से स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पे ये मेरा InOrder का स्टार्ट है, जैसा हमने पहले देखा था InOrder का स्टार्ट, और यहाँ मेरा InOrder का एंड है, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, चलो अगर यहाँ पे इंडेक्स है तो यानी रूट नोड बनेगी, तो मैंने वन को लेकर मैंने वन को लेकर एक रूट नोड बना दी, वन को लेकर रूट नोड बना दी। फिर मैंने वन की पोजीशन यहाँ पे फाइंड आउट करी कि वन तो यार यहाँ पे है, और मुझे क्या पता है अगर वन यहाँ पे है तो ये वाला पार्ट यहाँ से देख के मुझे पता है ये वाला पार्ट लेफ्ट लेफ्ट पार्ट होगा और ये वाला पार्ट राइट वाला पार्ट होगा। तो मैंने क्या बोला, वन के लेफ्ट में जो नोड्स आएंगी वो ऐसी आएंगी, फोर एट टू फाइव, और राइट में क्या आएंगी, राइट में आएंगी सिक्स थ्री सेवन। समझ में आ गई? अब समझते हैं। अब ये जो मुझे निकालना है फोर एट टू फाइव, ये PostOrder के अंदर क्या है, eight four five two, eight four five two, और ये क्या है यहाँ पे अगर हम देखें सिक्स सेवन थ्री। तो ये मेरा InOrder है और ये मेरा PostOrder है। ये मुझे सेम टाइप की एक और प्रॉब्लम मिल गई है, इसको सॉल्व करते हैं फटाफट। तो मैंने क्या बोला कि InOrder जो है वो है फोर एट टू फाइव और PostOrder जो है वो है एट फोर फाइव टू। मुझे क्या पता है कि यहाँ पे लास्ट वाले को इंडेक्स पॉइंट कर रहा होगा, वो एक नोड बन जाएगी। तो टू की हमने एक नोड बना ली, टू के यहाँ पोजीशन फाइंड आउट करी, लेफ्ट में है एट और फोर और राइट में है फाइव। तो मैंने क्या बोला लेफ्ट में क्या आएगा, लेफ्ट में आएगा एट फोर और राइट में क्या आएगा, राइट में आएगा फाइव। बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे एट फोर के लिए PostOrder क्या है, फोर एट, तो PostOrder क्या है फोर एट, और ये मेरा InOrder था, राइट। और अगर इस फाइव के लिए देखें तो फाइव के लिए सेम आ रहा है कि फाइव के लिए मेरा PostOrder भी फाइव ही है।
राइट। अब मैंने क्या बोला कि यार इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेता हूँ। इसको सॉल्व करने गए तो हमने बोला InOrder और PostOrder, तो ये आ गया जी एट, ठीक है। तो मैंने बोला InOrder में क्या पड़ा है, InOrder में आपको पड़ा जी फोर और एट, फोर और एट, यहाँ गलत लिख दिया यार, InOrder आएगा फोर और एट और PostOrder आएगा एट और फोर, यहाँ एट आएगा और यहाँ फोर आएगा। तो InOrder में पड़ा आपका, InOrder में आपका पड़ा है फोर एंड एट और PostOrder में आपका पड़ा है एट एंड फोर। इसको अगर हम बनाएं तो मुझे क्या पता है यार यहाँ पे मेरा इंडेक्स होगा तो यहाँ रूट नोड बनेगी। इन शॉर्ट मुझे दिख गया कि यार यहाँ पे टू के नीचे मेरा फोर आने वाला है और फोर की पोजीशन चेक करूँ, फोर के लेफ्ट में क्या है कुछ भी नहीं, राइट में क्या है एट, तो फोर के राइट में आपका एट आने वाला है, फोर के लेफ्ट में आपका नल आने वाला है। उसी प्रकार फाइव वाला केस चेक कर, कर, करें हम तो InOrder में फाइव पड़ा है और PostOrder में भी फाइव पड़ा है, तो फाइव जो है उस पर इंडेक्स पॉइंट कर रहा होगा, तो फाइव की एक नोड बना देते हैं, फाइव की एक नोड बना दी, फाइव के ऊपर हमने चेक किया, लेफ्ट में क्या कुछ भी नहीं, राइट में क्या कुछ भी नहीं, यानी नल लगा दो और नल लगा दो। इस पार्ट को हमने ऊपर रिप्लेस कर दिया, इस पार्ट को हमने रिप्लेस किया, यहाँ पे आ गया जी आपका टू, टू के लेफ्ट में आ गया आपका फोर और फोर के राइट में आ गया आपका एट, ठीक है, और टू का राइट आपका फाइव, इस प्रकार। फिर हमने ये वाला पार्ट सॉल्व करने निकल पड़े यार हम सिक्स थ्री सेवन और सिक्स सेवन थ्री, हमें बोला कि InOrder है आपका सिक्स थ्री सेवन और PostOrder है आपका सिक्स सेवन थ्री। लास्ट वाला जो होता है उस पर इंडेक्स पॉइंट कर रहा होगा, यानी कि यहाँ पे एक नोड बन जाएगी थ्री के लिए, थ्री की पोजीशन आपने फाइंड आउट करी, थ्री के लेफ्ट में सिक्स है, थ्री के राइट में सेवन है, थ्री के लेफ्ट में आपका सिक्स आ गया और थ्री के राइट में आपका सेवन आ गया। अगले आइटरेशन में जाएंगे सिक्स सेवन को सॉल्व करने, तो आपको पता लगे यहाँ पे नल लगाना है और यहाँ नल लगाना है, यहाँ नल लगाना है, यहाँ नल लगाना है। इस पार्ट को ऊपर रिप्लेस कर देते हैं। तो हमने बोला कि यहाँ पे तो आएगा जी आपका थ्री, यहाँ पे जी आएगा आपका सिक्स, यहाँ पे आएगा सेवन, ठीक है, एट फाइव सिक्स सेवन ये लीफ नोड आपकी। ठीक है, कंपेयर कर लेते हैं आंसर से, one two three four five six seven eight, बहुत बढ़िया। इस प्रकार हमने एक सही आंसर निकाल लिया है, एक सही तरीके से हमने आंसर को निकाल लिया, राइट। तो एक बार इसको समझ के देखते हैं हमें इसको सॉल्व किस प्रकार करना है, इसका एक बार समझ के देखते हैं हमें इसको सॉल्व किस प्रकार करना है। चलो, तो मैंने क्या बोला, इसको फटाफट से एक बार पुराने वाले Code को उठा लो और उसी के हिसाब से इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो हमने पहले क्या किया, पहले ये वाला फंक्शन एक बार कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं। आ, यहाँ पे थोड़ी सी इंडेंटेशन की हालत ख़राब है, ठीक है, ठीक है। तो ये हमने सही से यहाँ पे लिख दिया। फिर अगले वाले Code को उठाते हैं, ये हमने यहाँ से कॉपी पेस्ट करेंगे। हमने बोला जी ये ऐसे ले लो, फिर हमने बोला जी इसको इस प्रकार आप, अरे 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 इस प्रकार आप सही से ले आए, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो दो Code आपके पास आ गए। उसके बाद हम आगे गए, फिर हमने आगे वाला पार्ट भी कॉपी कर लिया, क्योंकि ज़्यादा चेंज होंगे नहीं यार, बहुत सिंपल होने वाला है, बहुत सिंपल होने वाला है Code, ज़्यादा चेंज होंगे नहीं लॉजिक वाइज। तो हमने क्या बोला कि ये पकड़ो, और आपने बोला कि चलो पहले तो मुझे क्या चाहिए होगा, मुझे PostOrder का इंडेक्स चाहिए होगा, तो आपने PostOrder का इंडेक्स बताया, वो हमेशा क्या होता है, लास्ट इंडेक्स। लास्ट इंडेक्स क्या होगा, एन माइनस वन होगा, ठीक है, ये हो गया। फिर नोड टू इंडेक्स से मैपिंग क्रिएट कर रहे हैं भाई, नोड टू इंडेक्स से मैपिंग क्रिएट कर रहे हैं, सेम वे में होगी जैसे पहले हुई थी, ठीक है। फिर हम ये सॉल्व कर रहे हैं जहाँ पे मैंने ये PostOrder पास किया होगा, PostOrder पास किया होगा और ये PostOrder का इंडेक्स पास किया होगा। InOrder का स्टार्टिंग इंडेक्स सेम रहेगा, InOrder का एंडिंग इंडेक्स सेम रहेगा, साइज सेम रहेगा, नोड टू इंडेक्स मैपिंग सेम रहेगी, ठीक है। फिर मैं आगे गया, मैंने बोला अगर आपका इंडेक्स जो है प्री PostOrder का जो इंडेक्स है, इसका नाम पहले पोस्ट कर देते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे क्या लिखा था, अगर आपका PostOrder का इंडेक्स जो ग्रेटर देन इक्वल टू एन हो जाए, तो बेसिकली पहले हमारी मूवमेंट इस प्रकार थी यार, हम जीरो इंडेक्स से स्टार्ट कर रहे थे और आगे आगे बढ़ रहे थे, ठीक है, प्री वाले केस में। बट पोस्ट के केस में हम किस प्रकार जा रहे हैं, पोस्ट के केस में हम लास्ट इंडेक्स से स्टार्ट कर रहे हैं और पीछे की तरफ आ रहे हैं। तो इसका मतलब यहाँ पे कंडीशन में थोड़ा चेंज होगा कि आपका जो इंडेक्स है ना यार, वो हमेशा greater than equal to zero होना चाहिए, हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होना चाहिए। तो यहाँ पे कंडीशन मैंने लगा दी कि अगर आपका इंडेक्स जो है वो लेस देन जीरो हो जाए तो रिटर्न कर देना भाई। लेस देन जीरो हो गया मतलब क्या हुआ कि आपका ये एरे आपने जहाँ से स्टार्ट किया था ट्रैवर्स करना, पीछे की तरफ आ रहे हैं, पीछे की तरफ आ रहे हैं, पीछे की तरफ आ रहे हैं, आप नेगेटिव में चले गए यार, क्योंकि आपका ये इंडेक्स जीरो होगा। फिर हमने क्या बोला, अगर आपका InOrder का स्टार्ट और InOrder का एंड ग्रेटर देन हो जाए, ठीक है, सेम कंडीशन, एलिमेंट निकाला PostOrder में से, PostOrder में से एलिमेंट निकाला, ठीक है, इंडेक्स हमेशा हमारा डिक्रीमेंट होता है PostOrder केस में, पीछे की तरफ आता है, रूट नोड बना ली, पोजीशन निकाल ली, रूट के लेफ्ट में कॉल कैसे जाएगी, रूट के लेफ्ट में कॉल किस प्रकार जाएगी, मैंने बोला रूट के लेफ्ट में कॉल किस प्रकार जाने वाली है, तो मैंने बोला सेम यार, आपने अपना InOrder भेजा, PostOrder भेजा, इंडेक्स भेज दिया, InOrder का स्टार्ट भेज दिया, पोजीशन माइनस वन भेज दिया, ठीक है। सेम इस प्रकार आपका राइट की कॉल जाने वाली है, बहुत बढ़िया। मैंने बोला एक बार रन करके देखते हैं, क्या पता कुछ गड़बड़ कर दिया हमने, कुछ तो गड़बड़ करी है, पर क्या है वो गड़बड़ ये समझना है। तो हमने कुछ तो गड़बड़ करी है। आ, पहले तो यहाँ पे ये पोस्ट पास करना है, अब चला के देखते हैं, अब चला के देखते हैं। तो यहाँ पे कुछ तो आंसर हमारा टेढ़ा मेढ़ा आ रहा है, तो समझते हैं एक बार हो क्या रहा है, हम गलती कहाँ पर कर रहे हैं, हम गलती किस तरफ कर रहे हैं, ये समझना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर तो थोड़ा गड़बड़ आ रहा है, इसको समझना पड़ेगा हमें गलत क्यों आ रहा है, ठीक है। तो बहुत छोटी सी मिस्टेक है, उसको हमें समझना पड़ेगा क्या गलती हमने करी हुई है। तो ध्यान से अगर देखें तो हमें दिख रहा है कि यार हम हमेशा स्टार्ट करते हैं राइट मोस्ट इंडेक्स से, ठीक है। हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, हम जो PostOrder में स्टार्ट कर रहे हैं वो राइट मोस्ट इंडेक्स स्टार्ट कर रहे हैं, राइट। हम इस इंडेक्स में बेसिकली इस एलिमेंट को फाइंड करते हैं हमारे InOrder के अंदर, और फिर दो सब पार्ट हमें मिल जाते हैं यार, यहाँ और यहाँ। ये वाला पार्ट जी हमारा लेफ्ट का होगा, ये वाला पार्ट जी हमारा राइट का होगा, ठीक है। ये बात समझ आ रही है। अब मैंने क्या बोला, जो मेरी अगली आइट्रेशन होगी या फिर अगली रिकर्सिव कॉल होगी, उसमें क्या होगा, मेरा आई जो है इंडेक्स जो है यहाँ से हटके पिछले वाली कॉल पे जाएगा। अगर आप ध्यान से देखें, थ्री जो है वो सिक्स सेवन थ्री वाले पार्ट के अंदर आ रहा है और सिक्स सेवन थ्री वाला पार्ट जो है वो राइट पार्ट के अंदर आता है। तो इसका मतलब क्या है, इस केस में आपकी जो राइट वाली कॉल है ना यार, रूट के राइट वाला जो आप बिल्ड कर रहे हो वो पहले बिल्ड करोगे और रूट का लेफ्ट पार्ट जो है वो आप बाद में बिल्ड करोगे, समझे। तो बेसिकली ऐसे पैरेलली नहीं हो रहा कि आपने सिंगल अपना लेफ्ट उठाया और लेफ्ट बना दिया, राइट उठाया राइट राइट बना दिया, ऐसे नहीं हो रहा। जिस ऑर्डर में आपका इंडेक्स और जोन सा भी एलिमेंट आ रहा है ना, जैसे इसके बाद आपका ये वाला एलिमेंट आ रहा है, तो आपने उसमें जाके बोल दिया कि यार मुझे जो है ये वाले पार्ट को पहले बिल्ड करना पड़ेगा। जैसे पुराने वाले InOrder और PreOrder वाले केस में अगर मैं जाऊँ तो ध्यान से देखो, आपने बोला ज़ीरो तो ज़ीरो केस में मेरा ये लेफ्ट पार्ट बन गया और ये मेरा राइट पार्ट बन गया। अगला वाला नंबर कौन सा है? वन। वन कहाँ लाई करता है? वन तो यार लेफ्ट वाले पार्ट में लाई करता है। सो दैट्स वाई मैंने यहाँ पे लेफ्ट की कॉल पहले रखी थी और राइट की कॉल बाद में रखी थी, समझे? तो उसी प्रकार मुझे PostOrder वाले केस में राइट की कॉल पहले रखनी है और लेफ्ट की कॉल बाद में करनी है। तो मैंने सिंपल इस कॉल को हटाया और इस कॉल को मैंने ऊपर लगा दिया भाई, सिंपल इतना ही करना है। मैंने इसको रन करके देखा एक बार, मैंने इसको रन करके देखा और सही आ रहा है। मैंने बोला सबमिट करके देखो एक बार, सबमिट किया और ये भी चल जाएगा। तो इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, ठीक है। कैच कहाँ कहाँ था, Code एग्जैक्टली सेम था पिछले वाले की तरह, बस हमें क्या करना है, PostOrder वाला इंडेक्स जो होता है जहाँ से मैं एलिमेंट रूट नोड बनाना स्टार्ट करता हूँ, कहाँ से करता हूँ, राइट मोस्ट साइड से करता हूँ, तो मेरा वो एन माइनस वन अपडेट कर दिया, ठीक है। बाकी सारा Code सेम है एग्जैक्ट बिफोर पुराने वाले Code की तरह, ये वाला Code पूरा सेम है। फिर यहाँ पर अगर मैं जाऊँ तो इंडेक्स पहले मैं लेफ्ट टू राइट की तरफ मूव कराता था, तो बेसिकली आपको जो इंडेक्स वेरिएबल है पुराने वाले Code में हमने क्या किया था, PreOrder इंडेक्स में इसको लेफ्ट टू राइट मूव करवाया था, बट यहाँ पे हम राइट टू लेफ्ट मूव करवाया, तो यहाँ कंडीशन चेंज होगी कि जीरो से कम नहीं होना चाहिए, right. Second condition remain same, ये पूरा का पूरा रिमेन सेम, बस मैं इंडेक्स वेरिएबल जो है उसको राइट टू लेफ्ट मूव करा रहा हूँ तो डिक्रीमेंट कर रहा हूँ। पुराने वाले केस में लेफ्ट टू राइट मूव करा रहा था तो इंक्रीमेंट कर रहा था, ठीक है। फिर आगे गया सेम, आगे गया सेम, आगे गया सेम, आगे गया सेम। ऑर्डरिंग डिफरेंट है क्योंकि PostOrder के केस में जो मेरा एलिमेंट आता है वो राइट वाले सब ट्री का पार्ट होता है, तो पहले मैं राइट वाला सब ट्री बिल्ड करता हूँ। तो इन शॉर्ट एक कैच लिख लो कि in case of post order and in order we first build the right subtree, हम राइट सब ट्री पहले बिल्ड करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हमें बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए यार, स्पेलिंग गलत हो गई, समझ में आई। तो इस प्रकार हमने ये दो क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं, ठीक है। तो हमने समझ लिया यार कि दोनों क्वेश्चन किस प्रकार होने वाले हैं। अगर हमसे कोई पूछे कि यार तुम्हें ना एक Binary Tree कंस्ट्रक्ट करना है, तुम्हें एक Binary Tree कंस्ट्रक्ट करना है, पहला केस हो सकता है कि तुम्हें InOrder और PreOrder दोनों traversal दिए हैं इस केस में, तो ये भी हमें समझ में आ गया। या फिर कोई बोले InOrder और PostOrder दिया है इस केस में, तो भी हमें समझ में आ गया, ठीक है। ये दोनों चीज़ें हम समझ चुके हैं। भैया आपने बहुत चालाकी से टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो स्किप कर दिया, चुपचाप बताओ, बच्चे नहीं हैं हम, ठीक है, चुपचाप बताओ। हाँ ठीक है, ठीक है दोस्त। तो अगर ध्यान से देखो अभी क्या हो रहा है, अभी अगर हम इसको सॉल्व करने निकलते हैं तो हमें क्या दिखता है, या फिर यहाँ से देखते हैं। लेट्स से कि मैं बिल्ड ट्री फंक्शन के अंदर आया, सबसे पहले मैंने क्रिएट मैपिंग कॉल किया। यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, तो यहाँ पे बेसिकली फॉर लूप चल रहा है जीरो से लेकर एन तक, ठीक है। एक मैप की कॉम्प्लेक्सिटी इंसर्शन की होती है ओ ऑफ लॉग एन, तो यहाँ मैं कह सकता हूँ लाइन नंबर 102 पे क्रिएट मैप फंक्शन जो है वो O N log N complexity ले रहा है, राइट।
राइट। तो अब अगर मैं बात करूँ सॉल्व वाले फंक्शन के बारे में, तो सॉल्व फंक्शन के अंदर बेसिकली हम चेक कर रहे हैं, तो मुझे दिख रहा है इफ कंडीशन, ठीक है, कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट टाइम ले रहा है, ये भी कांस्टेंट टाइम ले रहा है। फिर राइट और लेफ्ट के लिए सब पार्ट के लिए कॉल कर रहे हैं, जहाँ पे बेसिकली मैं इस पर्टिकुलर रेंज के लिए या फिर इस पर्टिकुलर रेंज के लिए चेक कर रहा हूँ। तो हर, अगर आप ध्यान से देखें तो पूरे TREE को आप एक सिंगल सिंगल नोड को सिंगल टाइम ट्रैवर्स कर रहे हैं, ठीक है। तो इस Code की कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो गई, ओ ऑफ एन हो गई। क्यों ओ ऑफ एन कैसे हो गई, क्योंकि यहाँ पे जो नोड टू इंडेक्स वाली चीज़ है ना यार, ये हम ओ ऑफ वन में ला रहे हैं मैप से, राइट। तो जो सेकंड फंक्शन मेरा है लाइन नंबर 104, यहाँ पर मेरी कॉम्प्लेक्सिटी क्या आ गई, ओ ऑफ एन आ गई, राइट। यहाँ से अगर मैं अपनी ओवरऑल कॉम्प्लेक्सिटी निकालूँ तो O of N log N बन जाती है, ठीक है, बहुत बढ़िया। इससे पहले जब हमने Approach लेके दिया यहाँ पे, जहाँ पे हमने एक फंक्शन था पोजीशन निकाले थे, वहाँ पे हम एक फॉर लूप चला रहा था, तो बेसिकली वहाँ पे क्या था, हमने इस मैप के यूज़ करने के लिए यहाँ पे एक फंक्शन कॉल मारी थी पोजीशन की। तो क्या होता था, हर नोड पे जाके हम उस फंक्शन कॉल कर देते हैं और वहाँ पर एक फॉर लूप चलता है जीरो से लेकर एन के लिए। तो हमने क्या बोला कि मेरे पास टोटल जीरो से लेकर एन माइनस वन नोड्स थी और हर नोड के लिए फॉर एवरी नोड, हर नोड के लिए मैं जो है पोजीशन वाला फंक्शन कॉल करता था जो कि जीरो से लेकर एन माइनस वन तक फॉर लूप चलाता है। तो इसकी कॉम्प्लेक्सिटी बेसिकली क्या है, ओ ऑफ एन स्क्वायर थी पुराने वाले सोल्यूशन की। तो हमने जब मैप यूज़ किया, हैशिंग यूज़ की, तो मेरी कॉम्प्लेक्सिटी हमने ड्रॉप कर ली O of N log N तक। तो अगर आपसे पूछे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी थी, आप बोलोगे दोस्त बहुत आसान, एन लॉग एन थी, ये मैपिंग वाली सोल्यूशन की, ठीक है। और सेकंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी हो रही है भैया, मैंने बोला दोस्त बहुत आसान है, ध्यान से देखो, इस मैप को हमने स्पेस एलोकेट करवाया होगा, ये मैप किसके लिए बनने वाला है, ये मैप आपकी हर नोड के लिए बनने वाला है, तो स्पेस आपने कितना ले लिया, ओ ऑफ एन ले लिया, राइट। रिकर्जन केस की अगर बात करें तो बेसिकली इस, इस फंक्शन सॉल्व फंक्शन की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे अगर आप रिकर्सिव फंक्शन कॉल स्टैक बना के देखेंगे और फिर मुझे बताएंगे कितना स्पेस टोटल आपको लग रहा है, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क है, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी निकालना आसान है, एक बार आप बनाओगे हो जाएगा, सिंपल चीज़ है। तो शुरू में इतना ही, मैं चाहता था इसमें तीन क्वेश्चन और कवर करूँगा, बर्निंग TREE, आपका Morris traversal, flat and binary tree, पर वो आगे आने वाली वीडियोस में कवर करना पड़ेगा। अभी मुझे फटाफट निकलना है क्योंकि अभी टाइम थोड़ा सा ज़्यादा हो चुका है, आज हम थोड़ा लेट शुरू करा है। टाइम क्या हो रहा है अभी, सात thirty five, seven thirty five time हो रहा है सुबह के। ये वीडियो आपको आज ही मिलने वाली है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट्स में बता के जाएं वीडियो कैसी लगी है, बहुत शॉर्ट वीडियो बनी है, अराउंड I think 25 से 30 मिनट की बनी होनी चाहिए। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, और फीडबैक कमेंट्स में जरूर दें। धन्यवाद।